हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो एबी क्लासेज फ्रेंट्स आज का सब्जेक्ट है रेफ्रीजरेशन एंड एर कंडिशनी जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूँ रेफ्रीजरेशन का इंट्रोडक्शन यादी फ्रेंट्स आप रेफ्रीजरेशन की डेफिनिशन इसका प्रि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज फ्रेंड्स जो आपको रेट कलर में सब्सक्राइब लिखा दिख रहा है उस पर टच करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकोन पर क्लिक कर लें जिससे कि जब भी वीडियो में अफ्लोड करों उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके अब फ्रेंड्स स्टाट करते हैं आज का वीडियो सिर्फ आपको जान से सुनना है और समाईना है इसकी डेफिनेशन को समाईने से पहले यहाँ पर जो बर्ड लिखा हुआ है रेफिरेशन इसका नॉर्मल मतलब समाई लेते हैं सबसे पहले तो जो रेफिरेशन होता है इसका क्या कम होता है यह किसी बस्तू से हीट को एस्ट्रेक्ट करके उस बस्तू के टेमपरेचर को कम करता है और उसको मेंटेन करने का काम करता है इ उसकी तुलना में किसी बस्तू से heat को extract करके उस बस्तू की temperature को कम कर देना और उसको maintain करना जैसे कि आपने अपने घर में फ्रिज दिखा होगा जब हम फ्रिज में कोई भी बस्तू रहती है गरम रहती है उसका temperature थोड़ा सा अधिक रहता है तो हम जैसे ही फ्रिज के अंदर रखते हैं तो आज धीमी धीमी क्या होती है उसका temperature कम होने लगता है मतला वह ठंडी होने लगती है जबकि उसके बाहर का जो हमारा फ्रिज रहता है उसकी तुलना में केतना रहता है आधिक रहता है इसी तरह आप लोग उने बाटर कूलर के अंदर दिखा होगा जब बाटर उसके अंदर भरते हैं या बेशते हैं तो इस टाइम उसका temperature कैसा रहता है आधिक रहता है लेकिन कुछ दिर बाद हम देखते हैं उसका temperature कम होने लगता है वह बाटर धंडा होने लगता है उसकी सरावर्णिंग की तुलना में यह होता है र अबैसे हमारा रेफिरेशन या एर कंडिसर या बी किया है जो भी हमारा साइंस है उसकी एक ब्रांच है क्या है उसकी एक ब्रांचे जिसके अंदर हम क्या करते हैं कोई भी बस्टू या कोई बाडी है उसके temperature को कम करने की method और उसको maintain करने की जो भी method और प्रोसेस होती है उ जब इसको कैसे लिखेंगे और इसको कैसे समझाएगे यह आंगे समझते हैं यहाँ पर इसका principle लिखा हुआ है इस diagram शुरू थोड़ा समसमाईने की कुशिश करेंगे कि principle किस तरह काम करता है सबसे पहले मैं बता दूए किस के principle काम करता है एक आता है thermal equilibrium के principle पर thermal equilibrium आप लोगों ने पढ़ा हुआ thermal के अंदर जब मैंने समझाए था कि जब भी कोई भी दो बॉड़ी contact में आती है तो जिस बॉड़ी का temperature अधिक रहता है वहाँ से temperature ट्रांसफर होता किस की ओर lower body temperature की ओर मनलग जिस बॉड़ी का temperature कम होता है उसकी ओर higher body का temperature रहता है जिस बॉड़ी का temperature ज्यादा रहता है वहाँ से जिस बॉड़ी का temperature कम होता है उधर की ओर क्या होती ही heat transfer होने लगती है और जब तक transfer होती रहती है जब तक कि दोनों का temperature एक समान नहीं हो जाता है जैसे कि जब भी आपने देखा होगा खिशी भी गरम चीज को पकड़ते हैं तो क्या होता है हमारा हाथ गरम होने लगता है मतलब पहले हमारे हाथ का तैंपरेचर कम था और उस रोड का या किसी भी बस्तू का तैंपरेचर अदिक था वहां से temperature transfer किदर होने लगा? हमारे हाथ की हो ले? यह हम देखते हैं जब भी हम किसी ठंदी बस्तू को पगड़ते हैं तो क्या होता है? हमें ठंदा लगता है बत्ता है मेरी हाथ का temperature अधिक होता है उस बस्तू का temperature कितना होता? कम होता है लेकिन कुछ दिर बाद देखते हैं देमे-देमे उस बस्तू को हमें टेंपरेचर लॉर्मल लगने झालता है क्यों क्योंकि हमारे हाथ जो टेंपरेचर अधिक था उसकी हीट क्रांसफ़र होती है उस थमसमें ठंडी बस्तू में जिसको हैं पक्ड़े होगे इस तरह क्या होता है, temperature transfer होता है higher body to lower body तो आपको समझ में आ गया होगा, इसी सुद्धान्द पर हमारा जो fridge होता है या refrigerator होता है, काम करता है, इसके अंदर हम यूज करते हैं, refrigerant या करते हैं, refrigerant यूज करते हैं, जो होता है, जो पूरा system होता है प्रिज का जो अभी में समझाने वाला होता है समझाने वाला हूँ उसके अंदर क्या होता है उसके अंदर क्या होता है उसके अंदर मूव होता है या सरावने उसके अंदर क्या होता है ऐसा ही सर्कुलेट होता है जब circulate होता है कि फ्रण है में जा नहीं है शुछ करना है। अब है या करता पहर श्रूज करता है। अब हमारे जो भी बश्रूरा भतना होता है, इतना समन्झ में आगया होगा नहीं समन्झ में आए तो इस डाइगराम की थुरूर तो अच्छे समिज़नी कुस्ट करना हूँ WID cuanto component तो आपको अच्छे समान्य में आजाएगा यहां पर आपको दिख रहा होगा यह हमारा पूरा फ्रेश दिख रहा होगा जैसा आपकी घर पर होता है इसी की तुरू समयने की हुश्चित करते हैं पूरे प्रिंशिपर को यहां पर एक compressor लगा हुआ है जो क्या करता है हमारे जो रेप्रियेंट यूज करते है उसको compress करता है compress करने का मतलब होता है pressure और temperature को दोनों को increase करना है आगे यहां पर देख रहा है condenser लगा हुआ है condenser यह condenser क्या करता है जिस भी body का temperature जो gas की रूप में रहती है जो भी लिधा की का है liquid फॉर्म में convert कर देता है जहां पर क्या होता है जो expand होता है इसका pressure वह भी कम हो जाता है और temperature भी कम हो जाता है और यह क्या होता है पूरा liquid की फॉर्म में convert हो जाता है पूरी प्रवलेटर की कोई होता है, यहां पर क्या होता है? यहां पर हमारे फ्रूट्स बग़र जो भी रखते हैं, उसकी हेट फ्लो होती रहती है, तो उसकी हेट को क्या करता है? एफट्रैक करता मला रिशीप कर लेता है कि क्योंकि हमारे लिवीड्स पढ़ी सब्सक्रेट पर मारे पर बढ़ी तो में रता है सब्सक्राइब करेंडने क्यों भय जो है जैस की यह ऑनगे की ओर फिर्लो जैसे ही pressure increase होता है तो जी condenser के अंदा जाता है इसके अंदा condensing होती है मतलब जो gas के रूप में होता हुआ फिर से liquid के रूप में convert होने लगता है फिर से expansion device में क्या होता हुआ इसको temperature बिल्वार हो जाता है heat को react कर देता है इस तरह फिर से इस evaporator coils के अंदा जाता है कुछ कुछ करता है तर्व इसकी टेंपरिचर को जितना कम से कम कर सके अतना कम करता रहता रहता है उन पर लोगाक होगा बिदा कर रहता है और आपको आपको समय नॉर्मल अगर प्रिंसपा लिखने को आता है तो आप इसको लिख सकते हैं और जैसे मैं थोड़ा समझाने की खोशिश की उस तरह आप समझा भी सकते हैं आपको यहां पर समय में आ गया होगा अब नेक्स इसके जो भी मैथड होती हैं कई बार वह भी लिखने को आ जाती है उसको भी समझ लेते हैं तो यहां पर कुछ मैथड लिखे हुई है जो डायरेक्ट एक्जाम में नाम लेखने को आते हैं या दि फ्रेंड्स आप इन में से कोई भी ऐसी मेथड है जो एक्स्प्रेंड करने को आती है उसके उपर में पर्टिकॉलर वीडियो बनाएंगे अभी सब इसके नाम देख लेते हैं क्योंकि इस तरह लिखने को एक दो बार तीन नंबर में या दो नंबर में कुछ यहां जिसके आइस रेफिरेशन है ड्रा इनकी नाम डायक लिखने को आयाते हैं मैं जैसे मैं बताया कि जो भी इंपोर्टेंट होगी उनको मैं समझाओंगा पर्टिकॉलर वीडियो बनाएंगे लेकिन अब इसकी एप्लिकेशन को समय लेते हैं एप्लिकेशन भी कईवार लिखने को आ जाती है तो यहां पर जो ए जानते हैं जैसे कि यहां पर एक कंपड़ एर कंडिस्निंग की रूप में जो भी हमारे विल्डिंग्स वगरे रहते हैं जो भी हमारे सिनेमा ओल्स रहते हैं सब इसकी बात करें पानी खंडा करने के लिए उज़ करते हैं इसकी बात करें पानी खंडा करने के लिए उज़ वेट की प्राइब कर सकते हैं, यह चंपल की रूप में लिखे हुए है कि यह क्या रहना है अभी करना पर जिनको लगना परता है इसको सकते हैं, यह डित की इसका यूज में घ्ला में देखेंगे वहां पर भी बिलट बगएरा है जो भी बस तुए है ऐसी चीजें जो हमें विलकुल गोल्ड स्टोर में लखना करती हैं वहां पर भी हम इसका यूज करती है तो नर्मल अप्लीकेसन आप अपने मन से भी लख सकते हैं यहाप पर कुछी लिख दी हैं जिसको आप पढ़ की समझा सकते हैं friends मैंने normal introduction समझाने के qoosies की हैं इंट्रोड के अंदर कौन-कौन से question आ सकते हैं वह मैंने बता दियें जैसे की normal definition लिख़िए उसका principle भी समझाना आ सकता है तो principle को आप समझा सकते हैं definition को भी समझा सकते है method को भी समझा सकते हैं और application को भी समझा सकते हैं वे दो तिन तरह के को जो question पूछे आते हैं introduction से related वो मैंने बता दियें अब next वीडियो में लेकर आऊँगा इसके related continue पूरा से लेबस करवाने की कोशिस करूँगा friends यादी वीडियो जब भी पसंद आता तो उसको like और share जरूर करें Thank you friends